Assalamu alaikum and good afternoon everyone. Welcome to Learn and Serve Academy, free platform for all JKSSB exams. जैसे कि आप सब लोगों को पता ही है कि अभी रिसेंटली हमने रीजनिंग में स्टेटमेंट एंड कंक्लूजन इनइक्वालिटीज़ पे आ, अपना पहला टॉपिक हम लोगों ने ऑलरेडी अपलोड किया है और आज हमारा दूसरा टॉपिक है। और आज भी हम बात करने वाले हैं about statement and conclusion in reasoning portion, लेकिन इसमें एक दूसरा पैटर्न का आ, दूसरा पैटर्न का क्वेश्चन जो JKSSB हम JKSSB में हम लोगों ने देखा है कि ऐसे क्वेश्चन JKSSB बार बार पूछता आ रहा है, तो आज हम उसी रिगार्डिंग बात करेंगे। तो इसमें आप लोगों को क्या याद रखना होगा पहले ही कि जो क्वेश्चन का पैटर्न होगा, पहले मैं आप लोगों को क्वेश्चन एक क्वेश्चन दिखाऊँगा कि वहाँ पे किस तरह के क्वेश्चंस आते हैं। वहाँ पे आप लोगों को इस तरह के कुछ क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। लाइक वहाँ पे स्टेटमेंट दिया होगा ऑल ट्रक्स फ्लाई, फिर दूसरा स्टेटमेंट दिया होगा some scooter fly, and then conclusion में दिया होगा all trucks are scooters, some scooters do not fly. तो हमें इसके अकॉर्डिंगली फिर देखना है कि इसका आंसर क्या होगा। तो इस चीज़ को समझने के लिए आप लोगों को याद रखना होगा कि इसमें कुछ केसेस होते हैं। जैसे ही फॉर एग्जांपल केस वन है, यहाँ पे मैंने लिखा है ऑल पेन्स आर बुक्स. तो आप लोगों को क्या याद रखना होगा कि जब भी ऑल का केस होगा, जैसे यहाँ पे मैंने लिखा है ऑल पेन्स आर बुक्स, इसका क्या मतलब हुआ कि जो ऑल के बाद, ऑल के बाद में जो पहला ये है वो क्या है, वो पेन है। तो पहले हम इस ऐसे क्वेश्चंस को हम डायग्राम से सॉल्व करते हैं। तो पहले क्या है, पेन। अब इसने क्या लिखा है, all pens are books, that means जो आर के बाद है वो हम बड़ा बनाएँगे और उसी में पेन को रखेंगे। अब इसका क्या मतलब हुआ, जो भी बड़े सर्कल के अंदर है वो सारा क्या है, वो सारा बुक है, और जो छोटे सर्कल में है वो क्या है, वो पेन है। अगर मैं अब आप लोगों को ही बताऊंगा कि इसमें जो क्वेश्चन में केस दिया है कि ऑल पेन्स आर बुक्स, हर कोई पेन बुक है, तो अब हमें पता ही है कि पेन बुक के अंदर है, दैट दैट मीन्स कि हर एक पेन बुक है। ऐसे केसेस में जहाँ पे लिखा होगा ऑल पेन्स आर बुक्स, जो मैं यहाँ पे एग्जांपल ले रहा हूँ, ऑल के बाद पहला ही जो होगा वो हमें छोटी डायग्राम में लेना है और वो छोटा सर्कल हमें उसका बनाना है, एंड जो ऑल पेन फिर आर के बाद जो है उसका बड़ा हमें ये बनाना है। तो आप लोग पहला ये ये पॉइंट याद रखोगे। और ये यहाँ पे साबित भी हो रहा है कि ऑल पेन्स आर बुक्स मतलब कि हर कोई पेन बुक है। जब हर कोई पेन बुक है तो बुक के अंदर पेन आना चाहिए। तो आप लोग ये वाला पॉइंट याद रखोगे कि जब ऑल ऑल वाला केस आएगा, ऑल के बाद में जो पहला ही होगा उसका छोटा सर्कल बनाएंगे और उसको रखेंगे हम बड़े सर्कल में। ये पहला केस है। दूसरा केस है सम पेन्स आर बुक्स. अब हमारे पास है some pens are books, that means अगर ये हमारे पास पेन है, ये सारा क्या है? ये सारा पेन है। इसने क्या बोला है? सम पेन्स आर बुक्स, कुछ ही पेन बुक्स है। दैट मीन्स कुछ का मतलब हम इसमें कुछ थोड़ा सा पोर्शन लेंगे। जो ब्लैक से मैंने दिखाया वो पेन है, जो मैंने ग्रीन से बनाया वो बुक है। अब जो ओवरलैप हुआ ब्लैक और ग्रीन, ये पेन भी है बुक भी है, तो इसी का मतलब हुआ सम पेन्स आर बुक्स। इसके बाद अगर हम थर्ड केस देखेंगे, no pen is book. No pen is book का मतलब अगर यहाँ पे पेन है, नो पेन इज बुक, यानी कि कुछ कॉमन नहीं है इनमें, तो हमें अलग अलग बनाना है। पहला केस क्या था? पहला केस था ऑल पेन्स आर बुक्स। जब ऑल वाला केस होगा, ऑल के बाद जो पहला होगा उसको छोटे सर्कल में रखना है, और जो आर के बाद होगा, जैसे यहाँ पे बुक्स है, उसको बड़े सर्कल में रखना है। दूसरा सम पेन्स आर बुक्स, मतलब अगर पेन है सम, यानी कि कुछ पोर्शन रखना है। Third no pen is book, इस, इसका मतलब इसको अलग अलग रखना है। इसके बाद अगर आप लोग दूसरा केस देखोगे, अगर आप लोग दूसरा केस अब देखोगे, यहाँ पे लिखा है some pens are not books. अब कुछ पेन हम ऐसे लेंगे, सम पेन्स, पहले हमने कुछ पेन्स लिए, अब इसमें क्या लिखा है? Are not books, that means are not books हम फिर से ऐसे बनाएंगे जैसे हमने लिखा था अभी आर, अगर होता some pens are books, that means पहले ग्रीन वाला पोर्शन जो हमारा है वो बुक का था, जो ब्लैक वाला पोर्शन है वो पेन का है। अब अगर होता सम पेन्स आर बुक्स, तो हमें पता ही है कि ये ओवरलैप वाला जो था, ये ओवरलैप जो था ये कुछ पेन्स थे जो बुक्स भी थे, लेकिन यहाँ पे बताया गया है कि some pens are not books, that mean जो मैं यहाँ पे इस कलर से अब दिखाऊंगा वही है सम पेन्स, कुछ पेन्स जो बुक्स नहीं है, तो वो ये वाला पोर्शन है। इसको हम ऐसे भी बना सकते हैं, some pens are not books, हम पहले बुक्स ही बनाएंगे, ये books, some pens are not books, अब कुछ पेन्स जो बुक्स नहीं है वो ये वाला पोर्शन है यहाँ तक। अगर ये बुक है सारा, तो यहाँ तक मैंने ग्रीन से ये किया मार्क, ये ऐसा पोर्शन है बुक्स का जो some pens are not books, sorry यहाँ पे ये, यहाँ पे ये पेन है, यहाँ तक ये पेन है। Some pens are not books मतलब कुछ पेन जो, आ, कुछ पेन जो बुक्स नहीं है वो यहाँ तक है। जो ये वाला पोर्शन है यहाँ तक ये पेन है लेकिन बुक्स भी है, लेकिन जो मैंने ग्रीन से दिखाया, ग्रीन से जो मैंने दिखाया पोर्शन, ये पेन्स है बट नॉट बुक्स। और उसके बाद लास्ट पे है some pens are books but not pencils. इसके दो तरीके हो सकते हैं, आप लोगों को पता ही है कि इसके दो तरीके क्या होंगे, मैं आप लोगों को दिखाऊंगा यहाँ पे।
Some pens are some pens are books but not pencils. देखो इसका क्या मतलब हुआ। सम पेन्स आर बुक्स, पहले ये बनाएँगे some pens are books, some pens, पहले अगर ये सारा पेन है, पेन्स है सारा, सम पेन्स, इसमें कुछ पेन्स बुक्स है, यानी कि इसमें कुछ पेन्स बुक्स है, वो कुछ पेन्स ये है जो मैंने ग्रीन से दिखाए। Some pens are books but not pencils. अब देखो दो तरीके हैं बट नॉट पेंसिल्स, या तो मैं पेंसिल्स अलग से बनाऊँगा, जब मैंने पेंसिल्स को अलग से बनाया तो यहाँ पे भी स्टेटमेंट बनता है some pens are books, some pens, ये वाला जो मैंने रेड से दिखाया है सम पेन्स, ये कुछ पेन्स ऐसे हैं जो बुक्स भी है बट नॉट पेंसिल्स, और पेंसिल्स नहीं है क्योंकि अलग है, या मैं ऐसे भी बना सकता हूँ क्योंकि यहाँ पे भी सम पेन्स आर बुक्स और पेंसिल्स और पेन्स में कोई कुछ कॉमन ना तो यहाँ पे कॉमन है और ना यहाँ पे कॉमन है, तो दोनों केस में बता सकता हूँ some pens are books but not pencils. मैं उम्मीद करता हूँ यहाँ तक आप लोगों को समझ आया होगा। अगर मैं एक क्विक रिवीजन में आप लोगों को बोलूँगा, अगर वहाँ पे दिया होगा, हम यहाँ पे ही इसको सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। फिर से एक क्विक रिवीजन में आप लोग अब दूसरी बार जब देखोगे, पहली बार थोड़ा सा कंफ्यूजन मत हुआ होगा कहीं पे, तो यहाँ पे क्लियर होगा। ऑल पेन्स आर बुक्स, तो ये आप लोगों को मैंने बोला कि जब all pens are books, all के बाद जो होगा वो उसका पहला छोटा सर्कल बनाना है, ये है पेन्स, और all pens are books, are के बाद जो होगा उसका बड़ा सर्कल बनाना है, ये हमारा पहला केस है। और वहाँ पे आप लोगों को ये डेफिनेटली डायग्राम से सॉल्व करना है। अगर आप लोग वहाँ पे ऐसे सोचने लगे वहाँ पे होगा कभी ऑल बॉयज़ आर गर्ल्स, तो फिर आप लोग जब इस पे खुद मतलब अगर आप डायग्राम से सॉल्व नहीं करोगे, ऐसे ही आप खुद से देखते कि अगर हम ऐसे बॉयज़ लेंगे फिर ऑल बॉय, आप लोगों को कन्फ्यूजन होगा क्योंकि आप लोगों को कहीं पे ये आइडिया ही नहीं आएगा कि आप ऑल बॉयज़ आर गर्ल्स इसका मतलब क्या हुआ। तो वैसे ये क्वेश्चन गलत होता है। और वहाँ पे क्वेश्चन में दिया भी होता है कि जो भी हम कंडीशन यहाँ पे रखते हैं आप उसको पर्सनली मतलब ये इंटर मतलब आप उसको पर्सनली समझने की कोशिश मत करो, वहाँ पे ये दिया होता है स्टेटमेंट में पहले ही, तो उसको डायग्राम से ही सॉल्व करना पड़ता है। तो पहला case all pens are books, जो आल के बाद होगा वो छोटा सर्कल है, उसको बड़े सर्कल में यानी कि आर यानी कि बुक्स के बाद बुक्स में रखना होगा। दूसरा है all some pens are books, since हमें पता ही है कि सम पेन्स, ये सारा पेन्स है, अब इसमें कुछ पेन्स जो है वो बुक्स है, तो कुछ पेन्स वो है वो बुक्स है, अगर ये बुक्स है सारा तो कुछ पेन्स है बुक्स, वो ये वाला पोर्शन हुआ जो मैंने कॉमन रखा, ये भी आया आप लोगों को समझ। No pen is book, no pen is book का मतलब सीधे कॉमन कुछ भी नहीं है, ये पेन है ये बुक है, कुछ भी कॉमन नहीं है, नो पेन इज बुक.
उसके बाद अगर हम फोर्थ केस देखेंगे, फोर्थ केस में क्या बोल रहा है? Some pens are not books. Some pens are not books को दो तरीके बनाने के हैं। एक है some pens are not books, पहले हम बुक्स ही बनाएँगे। अगर ये बुक्स है, यानी कि जो मैं रेड से बताऊँगा यहाँ पे ये सारा बुक्स है। अब इसमें क्या बोला इसने? Some pens are not books, हम कुछ ऐसे पेन्स बनाएँगे जो बुक्स नहीं है। अब देखो जो यहाँ पे ग्रीन से मैंने दिखाया, अगर ये, अगर ये वाला पेन है तो अब मैंने जो अंदर इधर ग्रीन से दिखाया ये कुछ ऐसे पेन्स है जो बुक्स भी है, लेकिन जो मैंने अब यहाँ से ये येलो से दिखाया ये कुछ ऐसे पेन्स है जो बुक्स नहीं है। ये भी आप लोगों को समझ आया होगा। इसके बाद आखिरी वाला केस जो था वो था सम पेन्स आर बुक्स, यानी कि सम पेन्स आर बुक्स मतलब क्या हुआ कि अगर ये हमारा पेन है, पेन्स है, सम पेन्स आर बुक्स, पहले मैं दिखाऊँगा यहाँ पे ये सारा पेन्स है, सम पेन्स आर बुक्स, इसमें कुछ बुक्स है, यानी कि कुछ का मतलब जो मैंने यहाँ पे ग्रीन से कॉमन दिखाया ये कुछ ऐसे पेन्स है जो बुक्स भी है। और इसके बाद बट नॉट पेंसिल्स, कोई भी पेन पेंसिल नहीं है। ये दो तरीके हैं, एक तो मैं यहाँ पे भी पेंसिल रख सकता हूँ, दूसरा यहाँ पे भी पेंसिल रख सकता हूँ। अब क्वेश्चन में कंक्लूजन किस तरह फिर दिया होगा वो हम वहाँ पे फिर देखेंगे कौन सी डायग्राम सही है। अगर यहाँ पे हम अब क्वेश्चंस को सॉल्व करने की कोशिश करेंगे, अगर हम यहाँ पे क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करेंगे तो हमारा क्वेश्चन क्या बोल रहा है? ऑल ट्रक्स फ्लाई। जैसे कि आप सबको पता ही है कि ऑल के बाद जो आएगा उसका छोटा सर्कल बनाना है, ये हमारा है ट्रक्स, और फिर जो लास्ट में आएगा उसका बड़ा सर्कल बनाना है। सर्कल मतलब यहाँ पे डायग्राम मैं बोल रहा हूँ फ्लाई, यानी कि हर एक ट्रक फ्लाई कर रही है, यानी कि ट्रक्स अंदर आएगा फ्लाई के। फिर सम स्कूटर्स फ्लाई, आप लोगों को ये भी पता है कि जब सम स्कूटर लिखना होगा, सम स्कूटर फ्लाई मतलब कुछ पोर्शन, क्योंकि ये सारा इधर से हम देखेंगे, ब्लू से जो मार्क किया वो ट्रक्स है, रेड से जो मार्क किया सारा वो फ्लाई है, अब ग्रीन से जो मार्क किया वो क्या है, सम स्कूटर्स फ्लाई, कुछ स्कूटर जो फ्लाई करते हैं। अगर ये, ये सारा स्कूटर है, अगर ये सारा स्कूटर है तो फिर जो ये वाला पोर्शन है ये कुछ ऐसे स्कूटर्स है जो फ्लाई करते हैं, क्योंकि ये रेड के साथ कॉमन आएँगे। लेकिन यहाँ पे और एक तरीका भी बनाने का था, अगर उसने बोला था सम स्कूटर्स फ्लाई तो मैं ये भी ऐसे भी बना सकता था, सम स्कूटर्स फ्लाई मैं ऐसे भी बना सकता था, ये भी ऐसे भी मैं बना सकता था सम स्कूटर्स फ्लाई, क्योंकि सारा जो है ये ये सारा स्कूटर है इधर तक ग्रीन में, और जो कॉमन है ये वाला, ये कुछ ऐसे स्कूटर्स थे जो फ्लाई हो रहे थे। लेकिन फिर इसमें, लेकिन एक इसमें क्या हुआ था, इसमें ट्रक्स का थोड़ा सा पोर्शन भी आया था, तो वैसे भी तो ठीक था, लेकिन हमें क्या यहाँ पे एक रूल होता है जिसको हम मिनिमम ओवरलैप रूल बोलते हैं। यहाँ पे जब हम स्कूटर जब हमने बनाया तो उसको दो दो डायग्राम्स कट करने पड़े, एक तो फ्लाई की डायग्राम और दूसरा ट्रक की diagram, red diagram and truck. लेकिन मिनिमम ओवरलैप रूल बोलता है कि हमें मिनिमम ओवरलैप करना है, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, हम स्कूटर्स, हमें तो बनाना है कि सम स्कूटर्स फ्लाई, जैसे सेकेंड, हमें तो बनाना है सम स्कूटर्स फ्लाई, तो हम ऐसे बनाएँगे जो ओवरलैप कम होगा। अगर ये ग्रीन के अंदर सारा स्कूटर है, सम स्कूटर फ्लाई मतलब ये वाला पोर्शन, इसने यहाँ पे ट्रक को ओवरलैप नहीं किया था, मतलब मिनिमम ओवरलैपिंग हुई, सिर्फ फ्लाई की ओवरलैपिंग हुई, इसी को हम मिनिमम ओवरलैप रूल बोलते हैं। अब देखो, अब यहाँ पे क्वेश्चन CONCLUSION क्या बोल रहा है, CONCLUSION आप लोगों का बोल रहा है ऑल ट्रक्स आर स्कूटर्स, हर एक ट्रक स्कूटर है। अगर आप यहाँ पे देखोगे येलो से ट्रक्स कहाँ पे है, ट्रक्स हमारा ये वाला पोर्शन है जो मैंने इधर से दिखाया। ऑल ट्रक्स आर स्कूटर्स, हमारे ट्रक्स इधर है, ये हमारा ट्रक्स वाला पोर्शन है, ये हमें पता ही, तो और स्कूटर यहाँ पे है, ये वाला स्कूटर पोर्शन, इनके बीच में तो कॉमन कुछ भी नहीं है। दैट मीन्स जो पहला वाला स्टेटमेंट है वो गलत है, ये पहला वाला CONCLUSION जो है वो गलत है। अब दूसरा बोल रहा है some scooters do not fly, some scooters do not fly. अगर आप यहाँ पे देखोगे some scooters do not fly, हमें पता ही है कि स्कूटर वाला कौन सा पोर्शन है, ये वाला सारा पोर्शन स्कूटर का है, ये वाला सारा पोर्शन स्कूटर का है। इसमें कुछ स्कूटर्स है जो फ्लाई नहीं कर रहे, हाँ बिल्कुल है, अगर जो हम ब्लैक से दिखाएँगे, जो इस रेड के इधर से है स्कूटर्स वो तो फ्लाई नहीं कर रहे, क्योंकि फ्लाई तो सिर्फ इतना है, इतना फ्लाई है, और लेकिन कुछ स्कूटर्स ये वाले हैं जो फ्लाई नहीं कर रहे। That means CONCLUSION second is correct. ये आप लोगों को समझ आया होगा। अब मैंने एक एग्जांपल ऐसे लाई, ऐसी लाई है जिसमें आप लोगों को थोड़ा सा दिमाग का ज़्यादा इस्तेमाल करना है, और वो एग्जाम्पल ये है, जस्ट ए सेकंड, ये एक सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है यहाँ पे। अगर आप लोगों को ये क्वेश्चन क्या बोल रहा है, ऑल टीचर्स आर स्कॉलर्स। हमें पता ही है कि जब ऑल के बाद होगा उसका छोटा सर्कल बनेगा, ये है टीचर्स और स्कॉलर्स, ग्रीन वाला है स्कॉलर्स।
इसके बाद सम स्टूडेंट्स आर टीचर्स. अब देखो यहाँ पे दो तरीके हैं, सम स्टूडेंट्स आर टीचर्स. हम पहले वाला केस बनाएँगे, सम स्टूडेंट्स आर टीचर्स. हम, हमें स्टूडेंट्स बनाने हैं लेकिन कुछ स्टूडेंट्स टीचर भी होने चाहिए, तो हम इसको ऐसे बनाएँगे। रेड के अंदर जो है वो सारा स्टूडेंट है, स्टूडेंट है, लेकिन कुछ ही स्टूडेंट जो मैंने यहाँ से येलो से दिखाया, ये कुछ ऐसे स्टूडेंट है जो टीचर भी है। अब आ, अगर आप लोगों को मैं बोलूँगा ये वाला पोर्शन टीचर का है, ये टीचर का है, ब्लू, ब्लू जो है वो टीचर का है। अब ग्रीन से जो है सारा वो स्कॉलर है और जो रेड से है वो स्टूडेंट है। ये आप लोगों को पहले याद रखना होगा, ये आप लोगों को पहले याद रखना होगा कि ऑल टीचर्स आर स्कॉलर्स, मतलब हमें टीचर का छोटा बनाना है, स्कॉलर का बड़ा बनाना है। And then some students are teachers, हमें स्टूडेंट्स बनाने हैं लेकिन स्टूडेंट का कुछ, कुछ स्टूडेंट का पार्ट क्या होगा, वो टीचर्स होंगे। यानी कि रेड अगर सारा ये है, रेड अगर सारा स्टूडेंट है तो रेड और ब्लू में जो ओवरलैप हो रहा है वो कुछ ऐसे स्टूडेंट्स है जो टीचर्स भी है। अब अगर हम स्टेटमेंट्स की बात करेंगे, पहले मैं इस डायग्राम को थोड़ा सा साफ बनाने की कोशिश करूँगा ताकि आप लोगों को अच्छे से समझ आ जाए। पहला है ऑल टीचर्स आर स्कॉलर्स, यानी कि अगर ये टीचर्स है, ये स्कॉलर्स है, एंड सम स्टूडेंट्स आर, यहाँ पे मैं लिखूँगा ये स्कॉलर है, ये स्टूडेंट है, सम स्टूडेंट्स आर टीचर्स। अब पहला केस बोल रहा है ऑल स्टूडेंट्स आर स्कॉलर्स, हर एक स्टूडेंट स्कॉलर है। तो अगर आप यहाँ पे देखोगे ये स्टूडेंट जो है, ये जो डायग्राम से बाहर ये स्टूडेंट है, ये तो कहीं पे स्कॉलर के अंदर है ही नहीं, दैट मीन्स पहला कंक्लूजन गलत। दूसरा, सम टीचर्स आर स्टूडेंट्स, कुछ टीचर जो है वो, कुछ टीचर जो है वो स्टूडेंट, पहला गलत था। दूसरा, सम टीचर्स आर स्टूडेंट्स, कुछ टीचर जो है वो स्टूडेंट है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो ब्लू टीचर है, लेकिन ब्लू टीचर में जो ये वाला पोर्शन है ये तो स्टूडेंट के साथ ओवरलैप हो रहा है, दैट मीन्स हाँ yes some student, some teachers are students. Third case, some students are scholars, कुछ स्टूडेंट स्कॉलर है। हमें पता ही है कि ग्रीन वाला जो है, ग्रीन वाला सारा स्कॉलर है, लेकिन ग्रीन वाले स्कॉलर में फिर जो कॉमन है इस रेड के साथ, जो कॉमन है रेड के साथ। रेड वाला क्या है हमारा? रेड वाला स्टूडेंट है। यानी कि ग्रीन और रेड का ओवरलैप हुआ, ग्रीन स्कॉलर है, रेड स्टूडेंट है, यानी कि some students are scholars. Third statement भी ठीक है। अब fourth, no student is a scholar, कोई भी स्टूडेंट स्कॉलर नहीं है। लेकिन हमें ये भी पता है कि जब इसने बोला कोई भी स्टूडेंट स्कॉलर नहीं है, हमें पता ही है कि ये वाला जो पोर्शन है यहाँ से यहाँ, ये स्टूडेंट भी है स्कॉलर भी है, लेकिन इसने बोला है no student is a scholar, that means fourth वाला गलत है। अब यहाँ पे आप लोग देखोगे बी भी करेक्ट है, सी भी करेक्ट है, लेकिन जो ये क्वेश्चन एग्जाम में आया था वहाँ पे एक ही ऑप्शन इसका करेक्ट था। अब देखो क्यों, ये क्यों एक ही ऑप्शन करेक्ट था, इसके दो रीजन है। पहला, जो ऑप्शन बी है सम टीचर्स आर स्टूडेंट्स। अब पहले तो आप लोगों ने देखा कि दो ऑप्शंस करेक्ट है, बी भी करेक्ट है एंड सी भी करेक्ट, लेकिन अगर आप स्टेटमेंट देखोगे जो वहां से दिया है some students are teachers, that means some students are teachers, अगर ये स्टूडेंट है ये टीचर है, सम स्टूडेंट्स आर टीचर्स का मतलब हुआ अगर कुछ ये सारे स्टूडेंट है और ये ब्लू वाले टीचर है, सम स्टूडेंट्स आर टीचर्स, इसका हम उल्टा भी बोल सकते हैं फिर some teachers are student, that means अगर स्टेटमेंट में वहां से ही दिया है, अगर आप यहाँ पे देखोगे स्टेटमेंट में वहां से ही दिया है सम स्टूडेंट्स आर टीचर्स, और अगर आप लोग इसको डायग्राम से देखोगे some students, some students are teachers, फिर इसका हम उल्टा भी बोल सकते हैं some teachers are students, that means जो CONCLUSION बी है वो बिल्कुल ठीक है, सम टीचर्स आर स्टूडेंट। फिर जो CONCLUSION सी है ये क्यों गलत है, इसके लिए रीज़न जो मैंने अभी बोला मिनिमम ओवरलैपिंग का, आप लोग इसको ऐसे भी बना सकते थे ना, यहाँ पे जो हम मैंने स्टूडेंट यहाँ पे बाहर लिया, अगर मैं इसको बाहर नहीं लेता इसको मैं यहाँ तक ही रखता, क्योंकि क्वेश्चन में वहां से क्या दिया है, सेकेंड, क्योंकि क्वेश्चन में वहां से क्या दिया है, इसको पहले मैं रब करूंगा यहाँ से, ये बिल्कुल इजी है, बस आप लोगों को थोड़ा सा ध्यान देना है। पहले क्या दिया था, ऑल टीचर्स आर स्कॉलर्स, यानी कि अगर ये टीचर है ये स्कॉलर है, फिर क्या बोला था इसने, सम स्टूडेंट्स आर टीचर्स, तो मैं इसको ऐसे भी बना सकता था सम स्टूडेंट, इसको मैं बाहर लेता ही नहीं, सम स्टूडेंट्स आर टीचर्स। फिर से अगर मैं इसको तीन डिफरेंट कलर से यहाँ पे बनाऊंगा आप लोगों को समझ आता है अच्छे से, तो आप लोग देख सकते हो ऑल टीचर्स आर स्कॉलर्स, ये हमारे टीचर है, आर स्कॉलर्स ये हमारे स्कॉलर है, some students are teachers, some students are teachers, Some students are teachers, यानी कि ये वाला पोर्शन कुछ ऐसे स्टूडेंट्स है जो टीचर भी है। अब आप देखो conclusion C, some students are scholars. अगर आप CONCLUSION सी देखोगे सम स्टूडेंट्स आर स्कॉलर्स, लेकिन यहाँ पे क्या हमें मिलता है, ऑल स्टूडेंट्स आर स्कॉलर, क्योंकि ये सारा स्कॉलर के अंदर है। That means option C is correct, incorrect, only option B is correct. तो इस पैटर्न के क्वेश्चन आप लोगों को देखने को मिलेंगे। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को ये लेक्चर पसंद आया होगा और आप लोगों को समझ भी आया होगा कि मैं इसमें क्या समझाने की कोशिश करता हूँ। बस आप लोगों को केसेस डिफरेंट याद रखने हैं। एक तो इसमें आप लोगों को ये रूल याद रखना है और दूसरा मिनिमम ओवरलैपिंग रूल याद रखना है, यानी कि जब आप लोग कम ओवरलैप कर सकते हो तो ज़्यादा ओवरलैप उस वक्त नहीं करना है, तो उस पर क्वेश्चन गलत हो सकता है। बाकी आपको केसेस याद रखने हैं, डायग्राम रखना है याद, कैसे क्या करना है, फिर उसको एनालाइज करना है, तो क्वेश्चन ईजीली सॉल्व हो सकता है। Thank you.